Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं उसका नाम है Departmental store. तो आज हम जानेंगे Departmental store kya h, उसका इंट्रोडक्शन एंड इट्स फीचर्स। आज मैं आपको ये टॉपिक एकदम ही सिंपल तरीके से बताने वाला हूं। फ्रेंड्स, ये टॉपिक हमारे लाइफ का, डे टू डे लाइफ का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप सब में से भी कई सारे लोग Departmental store में शॉपिंग करके आए होंगे, नहीं तो आपने विंडो शॉपिंग तो करी होगी। तो आज हम इसके बारे में देखेंगे। बस 8-10 मिनट आपने इस वीडियो को ध्यान से देखना है और आपका टॉपिक तैयार है। ये वीडियो आपको एग्जाम में मैक्सिमम स्कोर करने में हेल्प करेगा। तो, तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं क्या है Departmental store. तो व्हाट इज Departmental store? तो सबसे पहले हम उसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। सबसे पहले ये एक लार्ज स्केल रिटेल शॉप है हैविंग डिफरेंट डिपार्टमेंट्स और सेक्शंस अंडर वन रूफ, यानी एक ही छत के नीचे कई सारे सेक्शंस और डिपार्टमेंट्स होते हैं। इसको हम वन स्टॉप शॉपिंग भी कहते हैं। एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए चीजें मैं आपको बता रहा हूं। वन स्टॉप शॉपिंग भी कह सकते हो या वन स्पॉट शॉपिंग, यानी आपको एक कहावत है कि यहाँ पे आपको मिलेगा पिन से लेकर प्लेन तक, ये कहावत है। मतलब आपको कई सारी चीजें आपको एक ही छत के नीचे मिलेंगी, आपको अलग-अलग दुकान भटकने की जरूरत नहीं है। बस आप एक Departmental store में चले जाइए, आपके मैक्सिमम वांट सेटिस्फाई हो जाएंगे। अगर आपको भूख लगी है तो वहीं पे फूड सेक्शन अवेलेबल है, खाना खा सकते हैं। बच्चों के लिए अम्यूजमेंट पार्क रहता है, आपको कपड़ों की शॉपिंग करनी है या कुछ और खरीदना है तो ए टू जेड चीजें वहां पे अवेलेबल होती है। इतना ही नहीं, यहाँ पे each section deals in particular type of goods, यानी हर गुड्स के लिए एक सेक्शन होता है। जैसे आपको कपड़े खरीदने हैं तो उसका सेक्शन अलग होगा, फूड का सेक्शन अलग होगा, ग्रोसरी का सेक्शन अलग होगा। तो इस तरह से हर चीज का अलग-अलग सेक्शन होता है। All the departments are organised and managed by single management, यानी जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी अलग-अलग सेक्शंस हैं, उन सबको कौन मैनेज करता है? एक ही सिंगल मैनेजमेंट उसको मैनेज करती है। यहाँ पे आपको लार्ज यानी वाइड वैरायटी ऑफ गुड्स मिलेंगे, जैसे कि फूड, टॉयज, ड्रेसेस एक्सेट्रा। अगर हम बात करें इसके एग्जाम्पल की तो आपने सुना रहेगा Shoppers Stop, Big Bazaar etcetera. Let us see the definition of departmental store. Let us see the definition of departmental store. According to James Stephenson, a big store engaged in the retail trade of variety of articles under the same roof. यानी एक ही छत के नीचे आपको variety of articles आने variety of goods मिलेंगे। तो एक बहुत बड़ी दुकान है जहां पे आपको बहुत सारी चीजें शॉपिंग करने को मिलेंगी, बशर्ते आपकी जेब में पैसा या क्रेडिट कार्ड जैसी कोई चीज होनी चाहिए।
Let us see the features of departmental store. Let us see the features of departmental store. तो एक एक करके पॉइंट्स को हम कवर करेंगे। पहला पॉइंट है शॉपिंग कन्वीनियंस, यानी ये कस्टमर को, ये कंज्यूमर्स को मैक्सिमम शॉपिंग कन्वीनियंस प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आप दिल खोल के शॉपिंग कर सकते हैं। Wide range of wide variety of goods available हैं, आप जो चाहें अपने लिए, अपने परिवार के लिए शॉपिंग कर सकते हैं। Second point is centralised management. Friends, second point की अगर हम बात करें तो अभी अभी मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया कि जितने भी अलग-अलग सेक्शंस हैं, जितने भी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं, उन सब के लिए एक ही मैनेजमेंट है, सिंगल मैनेजमेंट है, जिसको नाम दिया गया है centralised management. Third point is wide variety of goods. यहां पे आपको बेहतरीन variety, wide variety, wide range of goods यहां पे अवेलेबल है। कई बार ऐसी चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी जो नॉर्मल छोटी-मोटी दुकानों पे अवेलेबल नहीं होती है, और यही चीजें लोगों की, लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है Departmental store. इन्हीं कारणों की वजह से Departmental store पब्लिक को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है कि यहाँ पे आपको भरपूर वैरायटी मिलने वाली है, आप अपने हिसाब से शॉपिंग कर सकते हैं। And next point is specialization. Specialization क्या है? हर चीज का ना अलग-अलग सेक्शन है, अलग-अलग डिपार्टमेंट है, ताकि आपको वहां जाके उस पर्टिकुलर चीज को सिलेक्ट करने में आसानी होगी। Next point is central location. ये जो दुकान है departmental store, they are centrally located, यानी they are located in the heart, main centre of the city, ताकि चारों तरफ से पब्लिक आके यहाँ पे शॉपिंग कर सके। इससे क्या होगा, शॉपिंग करने में आसानी होगी। तो इस तरह से मेन सेंटर को ढूंढा जाता है और वहां पे इस दुकान को जानबूझ के सेट किया जाता है ताकि मैक्सिमम लोगों को शॉपिंग कन्वीनियंस मिल सके। Friends, next point is huge capital. अब जैसे कि आप सब जानते हैं कि ये एक बहुत बड़ी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है। Departmental store चलाना कोई मजाक बात नहीं है। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है तो वहां पे इस तरह की बिल्डिंग अगर आप रेंटल बेसिस पे भी लेते हो तो उसका अच्छा खासा रेंट पे करना पड़ेगा। गुड्स का स्टॉक मेंटेन करना तो उसमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो इस तरह की दुकानें चलाने के लिए ह्यूज कैपिटल की जरूरत है, यानी बहुत सारे इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, करोड़ ऑफ रुपीस की इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। And the last point is cash sales. Friends, इतनी बड़ी दुकान में अगर आप शॉपिंग करने जा रहे हो तो यहाँ पे goods are sold purely on cash basis. यहाँ पे आपको कोई उधार मिलने वाला नहीं है, तो goods are sold purely on cash basis. तो friends, these were the features of departmental store. उम्मीद करता हूं कि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर videos का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you all for your love and support.